तो दोस्तों देख सकते हैं मेरे पास रेडमी यानी कि एम आई का फ़ोन है और दोस्तों इस फ़ोन में देखिए क्या प्रॉब्लम है। तो जैसे मैं इस फ़ोन को पावर वन करता हूं तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं रेडमी का लोगो आया है और ये फ़ोन देखें वन नहीं हो रहा है, इस प्रकार से अप डाउन हो रहा है और बैटरी बिल्कुल चार्ज है, लेकिन यहाँ पे देखिए बैटरी बिल्कुल लो बताएंगे। तो देखिए इस प्रकार से दो तीन बार हुआ और यहाँ पे बैटरी बिल्कुल लो बता रहा है, यानी कि बता रहा है बैटरी पूरी चार्ज नहीं है, लेकिन मेरा बैटरी बिल्कुल फुल चार्ज है। तो अभी मैं इस फ़ोन को चार्ज में लगा के दिखाता हूँ और देखिए इसमें चार्ज कितना परसेंट है। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं सेवेंटी सेवन परसेंट चार्ज है, तो ये फ़ोन वन नहीं हो रहा है। अभी चार्ज में लगाए हैं तो ये फ़ोन बिल्कुल वन हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इस प्रकार से प्रॉब्लम दिखाई दे रहे हैं हमारे इस फ़ोन में। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो आइए इस वीडियो में हम पूरी तरह से आप लोग को मैं दिखाने की कोशिश करूंगा। तो आप लोग वीडियो पे बने रहें। देख सकते हैं सेवेंटी सेवन परसेंट चार्ज है और पावर वन फ़ोन नहीं हो रहा है। तो मैं कई बार कोशिश किया हूं पावर वन यानी कि पावर वन करने की कोशिश, लेकिन बिल्कुल नहीं हो रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे हमेशा के लिए ठीक करेंगे, तो इस वीडियो पे आप लोग ज़रूर लास्ट तक बने रहें। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैं आपको अच्छी तरह से समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि इस फ़ोन में आखिर प्रॉब्लम है क्या। तो चार्ज बिल्कुल इसमें दोस्तों सेवेंटी सेवन परसेंट चार्ज है, लेकिन फ़ोन वन नहीं हो रहा है। तो चलिए मैं इसको चार्ज से निकालने के बाद इस फ़ोन को मैं थोड़ा सा खोल लेता हूँ। खोलने के बाद देखता हूँ कि इस फ़ोन में कहाँ से प्रॉब्लम आ रही है। तो आपको दोस्तों ये प्रॉब्लम बड़ा लग रहा है, लेकिन ये प्रॉब्लम बिल्कुल छोटा सा है। तो आप लोग वीडियो पे बने रहें, आप खुद से दोस्तों ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सिर्फ एक वायर से, यानी एक, एक जम्फर मारिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपको बैटरी को यानी कि इसका जो बॉडी है बैटरी को डिस्कनेक्ट करना है। तो अगर आपके पास कोई सा भी फ़ोन है, अगर इस प्रकार से अगर प्रॉब्लम आपके फ़ोन में दिख रहा है तो आप बिल्कुल ये ट्रिक से आप उस भी फ़ोन को ठीक कर सकते हैं, चाहे कोई सा भी कंपनी का हो। तो चलिए मैं देख सकता हूँ ये निकाल लिया हूँ। निकालने के बाद मैं इसको बैटरी यहाँ पे जो लगा हुआ है सारा केबल, यूएसबी पोर्ट, डिस्प्ले सभी को हम निकाल देंगे। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं तीन फ्लैश पत्ता लगा हुआ है इसमें, एक डिस्प्ले का, एक चार्जिंग का और एक बैटरी का। तो चलिए मैं एक एक करके सभी को निकाल देते हैं। तो चलिए मैं निकाल लेता हूँ सबसे पहले बैटरी को। बैटरी को निकालने के बाद अब चलिए मैं यूएसबी फ्लैश पत्ता को निकाल देता हूँ। उसके बाद मैं डिस्प्ले को भी निकाल देता हूँ। तो यह ये सारा चीज़ निकालने के बाद अब करना क्या है दोस्तों, तो यहाँ पे आपको करना है क्या है, बैटरी जो है, बैटरी का जो किट होता है, जो सप्लायर जो सही तरीक़ा से वोल्टेज हमारे फ़ोन तक पहुँचाते हैं और सही तरीक़ा से वर्क करते हैं, हमारा फ़ोन जो बैटरी कैपेसिटर होता है यानी कि वो बिल्कुल शॉर्ट हो चुका है, यानी कि बिल्कुल सही से काम नहीं कर रहा है। तो उसी को आपको देखना है कहाँ पे है। तो इस प्रकार से दोस्तों मैं बैटरी का जो किट होता है उसको मैं निकाल देता हूँ, यानी कि दिखने के लिए। तो इस प्रकार से इस पर टेप लगा हुआ है, पैकिंग किया हुआ है। तो आप किसी भी ब्लेड से इसको आप हल्का हल्का काट देना है इस प्रकार से, जैसे मैं काट रहा हूँ। तो देखिए बिल्कुल ये कट चुका है। आपको ध्यान रखना है ज़्यादा अंदर ब्लेड नहीं डालना है, ऊपर से सिर्फ इसका जो स्टिकर यानी कि टेप लगा हुआ है वो सिर्फ निकालना है। आप चाहे चिमटे से या तो किसी चीज़ से हल्के हल्के निकाल सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैं इसको अब चिमटे के सहारा से और नाखून के सहारा से मैं इसे बाहर निकालने की कोशिश करूंगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं थोड़ा सा वीडियो को स्पीड कर दिया हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं एक यहाँ पे डायोड है, तो यहाँ पे आपको एक यहाँ पे जम्फर मार देना है दोनों सिरे में। तो यहाँ पे मैं ठीक से दिखाने की कोशिश करूँगा। तो यही है दोस्तों, यहाँ पे आपको क्या करना है, शॉर्ट कर देना है एक जम्फर से। आप चाहे डायरेक्ट सोल्डिंग आयरन से रांगा लगा के सोल्डिंग कर सकते हैं, दोनों को शॉर्ट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है एल के, एल के लिखा हुआ है इस, इस जगह पे। तो वहीं पे आपको एक छोटा सा तार लेना है जम्फर वाला, वहाँ पे आपको दोनों सिरे में लगा के जम्फर मार देना है। इससे आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएंगे। तो मैंने कई सारे फ़ोन में दोस्तों इस प्रकार का प्रॉब्लम को सॉल्व किए हैं। तो चाहे कोई सा भी फ़ोन हो, मैं इसी प्रकार से इस प्रकार का प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, कोई सा भी कंपनी का फ़ोन हो। तो अगर इस प्रकार का प्रॉब्लम दिखे तो आप एक जम्फर मारिए। तो जैसे कि देख सकते हैं मेरे पास एक जम्फर है, जो कि मैं अच्छा वाला जम्फर लिया हूँ, क्योंकि यहाँ पे नॉर्मल वायर काम नहीं करेगा, इसलिए मैं चार्जर का जो ट्रांसफार्मर का छोटा सा वायर होता है उसी से मैं निकाल के रखा हूँ, जहाँ पे वोल्टेज अधिक लगता है तो मैं यही वायर यूज करता हूँ। तो देख सकते हैं थोड़ा सा मैं इसको खुरच के इसमें सोल्डिंग लगा देता हूँ रांगा, ताकि अच्छी तरह से काम करें। तो ब्लेड से खुरचने के बाद यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसमें रांगा डाल देते हैं।
तो आप भी इस प्रकार से रंगा डाल दीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अगर नॉर्मल सा पतला वायर जम्फर देते हैं तो बैटरी का वोल्टेज कहीं लोड नहीं पड़ेगा, लोड नहीं सह पाएंगे तो आपका ये कॉयल वायर कट सकता है, यानी कि शॉर्ट हो सकता है, यानी जल सकता है। इसलिए यहाँ पे मैं ट्रांसफार्मर वाला यानी कि चार्जिंग का जो ट्रांसफार्मर होता है उसी से मैं वायर निकाल के थोड़ा सा छील दिया हूँ, ब्लेड से खुरच दिया हूँ और यहाँ पे मैं रंगा लगा के इस पर शॉर्टिंग कर देता हूँ। तो आप बिना जम्फर से भी कर सकते हैं, रांगा मोटा करके देना पड़ेगा लेकिन। तो चलिए मैं यहाँ पे इस प्रकार से मैं रांगा मारने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन नहीं लग रहा है। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा तो लग जाएंगे रांगा। तो नहीं लगा तो मैं फिर भी मैं दोस्तों एक जम्फर मार देता हूँ। तो मेरा बैलेंस नहीं बन रहा है मोबाइल को रखने के लिए, क्योंकि दोस्तों मैं एक ही हाथ से इसको पकड़ रहा हूँ और सोल्डिंग भी और वायर भी और फ़ोन भी। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ सही से मैं इसको फिक्स करने की, जम्फर मारने की। तो देख सकते हैं एक जम्फर भी मार देते हैं, यानी कि हम सोचे कि रंगा मारने से हो जाएंगे, लेकिन बिल्कुल नहीं हो रहा है। हो जाएंगे लेकिन अगर बैटरी बाहर निकालते हैं तो मेरा रंगा मारने से हो जाता, लेकिन बैटरी बाहर नहीं निकालेंगे क्योंकि दोस्तों इस बैटरी में लस्सा लगा हुआ है तो निकालने में टाइम लगेंगे। तो ये बैटरी फिक्स है, कंपनी का बैटरी है। तो देख सकते हैं मैं इस प्रकार से जम्फर मार दिए हैं। आप लोग देख लीजिए, आप पहचान लीजिए कहाँ पे मैंने जम्फर मारे हैं, कौन सा जगह पे। एल के नाम का होगा एक डायोड, तो वहाँ पे आपको जम्फर मार देना है, यानी कि शॉर्ट कर देना है दोनों सिरे में। तो स्क्रीन पे मैं लगा दूंगा फ़ोटो, आप लोग देख के आप पहचान के आप एक जम्फर मार के इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। तो चलिए मैं थोड़ा सा वीडियो को स्पीड कर देता हूँ। स्पीड करने के बाद मैं पैकिंग कर दिया हूँ। पैकिंग करने के बाद अब मैं इस फ़ोन को ऑन करूँगा बिना चार्जर से, यहाँ पे देख सकते हैं। तो जैसे मैं पैकिंग करने के बाद इस फ़ोन को पावर ऑन करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से रेडमी का लोगो आ चुका है और ये बिल्कुल अप डाउन नहीं हो रहा है। यहाँ पे जैसे देख सकते हैं मैं थोड़ा सा वीडियो को स्पीड कर दिया हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा फ़ोन फाइनली बिल्कुल सही तरीका से पावर ऑन हो चुका है। तो मिलते हैं, जय हिंद।